हेलो दियर स्टुदेंट्स वन्स अगें यह तो दिमोंस्ट्रेट और मैठ्स प्रॉब्लम सो राइट नाओ आम डिस्क्राइविंग यूर प्रॉब्लम ओन बेस्ट रॉन प्रॉपर्टी सो इसके पहले मैंने आपको बताया लाप्लास इन्वर्स लाप्लास के समें स्पिसेल स्पिसेल टाइप में मैंने केटेग्राइज किया हुए है इस वीडियो में हम लोग देखेंगे सेकेंड टाइप इन्वर्स लाप्लास के सेकेंड टाइप बेस्ट रॉन प्रॉपर्टी से आप कौन-कौन से कोश्टन सौल कर सकते हैं उसको अपन यहां देखते हैं मैंने देखेंडे आपको सबसे पहले फॉस्जी में बताया कि आपको एट लिस्ट फाइफ फ्रॉपर्टी याद रखने है तो यहां पे वह स्प्रॉपर्टी फ्उइठ और थाइदब आम धीना है मिनार्स इन्वर्स ऐसा रहेगा s upon s plus 2 upon s square plus 2s plus 3 that means numerator में कोई साथ लीनियर function हो सकता है but denominator में quadratic equation होगा quadratic या cubic equation होगा में भी हो सकता है कि यह repeated हो that means इसका square यहाँ पे हो repeated हो तो ऐसे quadratic equation हो सकते है so अगर इस denominator के quadratic equations का factor possible हुआ अगर factor possible है तो यह third type में चला जाएगा based on partial fraction based on partial fraction so यह third type में चला जाएगा कब जब यह इसका factor हो जाएगर factor possible नहीं है तो इसको हम लोग property से property best solve कर सकते हैं तीक है और property based में एक formula आपको याद रखना होगा completing square method तो completing square क्या होता है कि अगर a plus b का whole square है basically यह सबको पता होगा इसकी value होती है a square 2ab plus b square a square plus 2ab plus b square अब हमारे पास कोई सा भी यहाँ पे value ले लो कोई सा भी function ले लो ठीक है जैसे a के place में मुझे रखना है 2x minus 3y इसका whole square करना है तो आप easily solve कर सकते हो इसको ठीक है तो यह completing completing square method यूज करेंगे best on property के लिए question कुछ इस पर कर रहेंगे है अपने problem solve कर रहें देखते है first problem यह ऐसा है evaluate laplace inverse s plus 2 upon s square plus 6s plus 7 ठीक है इसको solve करना है आपको ठीक आप सबसे पहले इसको check करो कि जो इसकी denominator है क्या इसका factor possible है इसका factor possible यहाँ पे नहीं है तो इसको हम लोग completing square से solve करेंगे ठीक है इसको solve करने के लिए फिर let आपको मानना पड़ेगा assume कर लो इस function को s plus 2 upon s square plus 6s plus 7 ठीक है अब इसको completing square a plus b का whole square बनाना है ठीक तो बनाते है यहाँ पे s plus 2 upon s square दिख रहा है s square को आप a assume करो यह a है तो a का whole square तो s square को as it is रखो अब मुझे क्या चाहिए a plus b का whole square में 2a a हमारे पास क्या दिखा तो 2a a की value s है तो यहाँ होगे 2a अब b चाहिए तो actual में middle term कितना है 6x है तो 6s है और यहाँ पे मैंने लिख रखा है 2s अब मैं ऐसे ऐसे कौन सी value रखो ताकि यह 6s बन जाए तो इसके लिए simple सा funda आप इसके coefficient को s के coefficient को जो यहाँ पे 6 है इसको जो भी यहाँ पे coefficient होगा उसको यह 6 को 2 से divide करो तो 6 को 2 से divide करेंगे 3 मिलेगा तो यहाँ पे 3 को put कर दो यह value किसकी हो गई? b की अपने के assume करना है कि यह b की value है so यहाँ पे मिलेगा आपको 2ab अब मुझे चाहिए b का square तो b का square के लिए क्या करना होगा? मुझे b का square मतलब 3 का square 3 का square होगा plus 9 तो plus 9 add करा इसको equivalent बनाने के लिए मुझे minus 9 यहाँ पे add करना पड़ेगा यह 6s है तो यह plus minus 9 और plus 7 अलड़ी हमारे पस है तो यह हो गया अब यहाँ से मिलेगा आपको एक perfect square s plus 2 upon यह होगा a square 2ab plus b square इन सबको एक साथ रखो तो यह मिलेगा s plus 3 का whole square s plus 3 का whole square यहाँ आपको क्या दिख रहा है? minus 9 plus 7 तो minus 9 plus 7 क्या होगा? minus 2 ठीक है? यह मिला first value ठीक है? यह हो गया f of s की value then इसके बाद इसमें आप assume करो या consider करो taking both side taking inverse Laplace transform on the both side इसमें हमने Laplace inverse ले लिया तो यहाँ पर मिलेगा Laplace inverse f of s is equal to Laplace inverse s plus 2 upon s plus 3 whole square minus 2 ठीक है? यह value मिला इसके लिए क्या करना आप? यहाँ पर s plus 3 है और s plus 2 है आपको इसका inverse Laplace find करना है तो इसमें लगेगा property और वो property कौन सा होगा? shifting का जो मैंने पहले ही आपको first video में बता रखा है वो है Laplace inverse f of s plus a का value e to the power minus 80 Laplace inverse f of s यह होता है shifting property जिसका use यहाँ पर करना है तो जहाँ भी f of s plus a दिख रहा हो आपको उसके जगाँ पर आप रखिये इस a को बाहर करके e to the power से और यहाँ पर f of s तो यहाँ देखें यहाँ पर s plus 3 और यहाँ s plus 2 so problem है अब s plus 3 को s plus 2 नहीं बना सकते हैं बट यहाँ पर s plus 2 को s plus 3 बना सकते हैं तो यह ऐसे होगा Laplace inverse s plus 3 minus 1 2 को मैंने क्या लिख दिया 3 minus 1 तो यह होगा s plus 3 और नीचे आपके पास s plus 3 का whole square minus 2 तो अब इसको separate कर रहा हूँ मैं इदर s plus 3 को separate करना है तो इसको separate किया जाए तो यह मिलेगा equal to Laplace inverse f of s is equal to Laplace inverse s plus 3 upon s plus 3 का whole square minus 2 minus 1 upon s plus 3 का whole square minus 2 इस पूरे function को देखो इस पूरे function को देखने के बाद आपको मिलेगा कि हर जगा जहाँ भी s है वहाँ पे s plus 3 है so इसको easily shift कर सकते है by the shifting property e to the power minus 3t Laplace inverse और जहाँ भी s plus 3 था उसके जगा पे लिखेंगे s तो यह होगा s upon s square minus 2 और minus 1 upon s square minus 2 ठीक है अब इसको separate करो e to the power minus 3t as it is यह हो जागा Laplace inverse s upon s square minus 2 so problem is this कि हमारे पास जो formula है वो मैंने आपको बताया cos 80 and sin 80 का बट यहाँ पे दो formula और use होंगे जो कुछ इस परकार है Laplace inverse a upon s square minus a square जब अगर minus a square हो तो यह cos 80 and sin 80 जो होगा वो hyperbolic function बन जाता है और यह हो जागा sin h 80 जब minus आएगा तो Laplace inverse s upon s square minus a square इसकी value हो जाएगी cos h 80 यह formula इससे similar दिख रहा है बट problem is this कि यहाँ पे 2 है और यहाँ पे a square है तो मुझे भी यहाँ पे square बनाना होगा तो मैं क्या करूंगा square बनाने के लिए root और फिर इसका square कर दूंगा तो इसके value में कोई भी changes नहीं होगा बट हमको square के form में मिल गया ठीक है minus इधर भी मुझे बनाना पड़ेगा square तो मैं क्या कर रहा हूं इसको s square minus root 2 का whole square कर दिया इसकी value में कुछ भी change नहीं है बट something का square मिल गया that means a की value root 2 बन गई अब formula यहाँ पे आप देखो a upon s square minus a square है और यहाँ पे 1 है तो इसके लिए भी मुझे a की यहाँ पे जरूरत पड़ रही है requirement a की है that means a root 2 तो root 2 का इस पूरे function में into करा तो यहाँ से divide भी करना पड़ेगा that means a मिला तो हमारे पास यह formula बन गया इसको मैं erase कर रहा हूँ तो e to the power minus 3t और laplace inverse s upon s square minus a square क्या होता है cos h at that means root 2t minus 1 upon root 2 और यह हो जाएगा sin h root 2t तो यह इसका answer तो based on the property we can solve the such type of problem so next question एक और देखते हैं जिससे कि आपके questions doubt जो भी है वो clear हो जाएगा next question second question laplace inverse evaluate करना है evaluate evaluate laplace inverse s upon यहाँ पे आप ले लो constant कोई सी constant value 3 upon s square plus 4s plus 1 इसको solve करना है ठीक है इसको solve करने के लिए फिर same problem same step problem same step same इसको assume करो let f of s is equal to 3 upon s square plus 4s plus 1 plus 1 नहीं plus 5 लो ठीक है plus 5 अब आपको इसको factor बनाने हैं अगर यह factor हो रहा हो तो यह third type based on partial fraction पे solve होगा अगर factor नहीं हो रहा हो तो फिर based on property पे रहेगा मतलब इसको completing square से solve करेंगे so यहाँ पे इसका कोई factor possible नहीं है so इस f of s को completing square बनाते हैं तो 3 upon a हमारे पास already है a square plus 2a अब 2a मुझे क्या करना है इस 4 को divide करना है 2 से तो मैं 2 से divide करूँगा तो मुझे मिलेगा 2 तो यह b की value है plus मुझे चाहिए b का square 4 फिर से देखते है इसको माना s को माना मैंने a तो यहाँ पर दिख रहे हैं आपको a square तो a square मतलब s square plus 2a मतलब 2s और b की value ऐसी क्या रखों जिसको multiply करने पर 4s आ जाए तो simple मैंने आपको इससे पहले बताया कि इस 4 को divide करो 2 से जो भी value आएगा उसको यहाँ b बान लेंगे और b का square तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं या तो minus 4 plus 5 लिखो या तो फिर ऐसा बोलो कि जो 5 है उसमें मैंने 4 को यहाँ रख दिया तो 5 में plus 4 रख दिया तो क्या बचा plus 1 बचा तो यह value remaining plus 1 को as it is रख देंगे so f of s is equal to 3 upon s plus 2 का whole square तो s plus 2 का whole square plus 1 and then taking inverse law plus लेंगे तो इधर होगा inverse law plus 3 upon s plus 2 का whole square plus 1 और 1 को square लिख सकते हैं इसमें shifting properties यूज़ कीज़िए है तो यहाँ मिलेगा f of s is equal to shifting यूज़ करेंगे क्योंकि यहाँ पे इस पूरे inverse वाले इस function में जहां भी s दिख रहा है उसके साथ s plus 2 है और वह एक ही place पे s plus 2 का whole square तो इसमें shifting लागेंगे तो यह होगा e to the power minus 2t law plus inverse और s plus 2 जो होगा वो s में convert हो जागा यानि 3 upon s square plus 1 square formula कौन सा बन रहा है यहाँ पे a square a क्या होना चाहिए 1 तो इस 3 को पहले लाओ तो यह 3 यहाँ आगया second question देखते हैं देख लिया third question next problem evaluate laplace inverse s plus 2 upon s square plus s plus 2 नहीं s plus s minus 3 कीजिए s minus 3 s square plus 4 s plus 13 6 x plus 13 6 s plus 13 यह इसको लेकर ठीक है इसको solve करना है फिर same problem and same step assume करो this is the value of f of s तो let f of s is equal to f of s is equal to s minus 3 upon s square plus 6 s plus 13 ठीक है इसको solve करना है तो f of s is equal to completing square बनाएंगे क्योंकि इन दोनों का factor possible नहीं इस quadratic equation जो numerator में quadratic equation है इसका factor possible नहीं हो रहा है तो इसको अपने को solve करना है based on property से यह हो जागा s minus 3 completing square यहाँ पर इसको square बनाना है इस factor possible जब नहीं हो रहा है तो यहाँ हो जागा a square मतलब s square 2 ए भी फिर इसको 2 से divide करना होगा 2s b की value क्या आ रही है 3 plus 3 का square 9 अब 13 में से मैंने 9 लिख दिया तो क्या बचा 4 बचा तो 4 यहाँ पर लिख लो इसकी value आ गई s minus 3 upon s plus 3 s plus 3 का whole square plus 4 ठीक है अब इसमें inverse Laplace यूज़ करेंगे एक तो यहाँ पर inverse Laplace यूज़ कर रहे है तो Laplace inverse f of s is equal to Laplace inverse s minus 3 upon s plus 3 का whole square plus 4 4 को 2 का square लिख सकते हैं बढ़ आप जैसे देखोगे यहाँ पर s plus 3 और minus 3 यह दोनों different value है तो फिर यहाँ पर आपको shifting लगाते समय ध्यान देना पड़ेगा कि plus 3 और minus 3 different different thing है तो दोनों को same करना पड़ेगा तो इसके लिए Laplace inverse मैं के गरूंगा s plus 3 और minus 6 लिखूंगा तो ही जाकि यह equal हुआ तो यहाँ होगा s plus 3 s plus 3 का whole square plus 4 को लिख दिया 2 का square तिक अब Laplace inverse इसको मैं separate कर रहा हूँ s plus 3 upon s plus 3 का whole square plus 2 का square और minus 6 upon s plus 3 का square plus 2 का square तिक है तो Laplace inverse फिर इसमें आपने यूज़ करेंगे shifting दिख रहा है कि इस पूरे function में जहां भी s है उसके साथ 3 already present है तो यहाँ पर होगा s plus 3 s plus 3 s plus 3 तो यहाँ से shifting shifting यूज़ करके e to the power 3 t को बाहर तो यह मिलेगा s upon s square plus 2 का square और minus 6 6 के लिए मैं लिख रहा हूँ 3 into 2 upon s square plus 2 का square 2 इसलिए ताकि एक formula बन जाए a upon s square plus a square so e to the power minus 3 t यहाँ होगा आपके लिए यह formula क्या बन गया s upon s square plus a square cos 2 t और minus 3 into sin 2 t टिक है यह value हो गई Laplace inverse f of s की जो आपका final answer होगा ठीक है तो ऐसे इस questions को solve कर सकते हैं यह था based on properties का इसके बाद आपको मिलेगा partial fraction के लिए